नमश्कार दोसों आप शभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपको बता दे कि आपके उपर तांतरिक क्रिया कर रहे हैं इसे नाम की ओरत जिया दोसों हम आप शभी को बता दे कि आज के इस जवनकाल में हरे लोग एक शपल इंसान की पीछे इसे क्रियाएं करने में लब है कि आपके पीछे कोई शाया छोड़ दे आपके पीछे भूत छोड़ दे या पिर दोस्तों आपकी जुनकाल में आपको हर छित्रों में नुक्षान कराता रहे आपके काईर नहीं बनता हो घर में लोग बिमार रहते हो बहुत शारी की शाया छोड़ में अच्छानक शेए व्यक्तिय को गिर लेती है और वहा कुछ शोच भी नहीं पाता जिया दोस्तों पोट्सों कों चहीं गटनाएं आपके वी ज हो रहे हैं दोस्तों आपने weekends कि परकार आफके कार बनते बनते बिगड़ वहीं किष्परकार आपके जुन में खुशियां आते हुऊ- कविर्व्यू权 कमाया आपutetफ है छोब ब्धाउन रहे लिजने में चले गए दोसों दें शभी का यही निष्क कर आता है कि आपके जुनकाल में किशी का जलूर शाया है तो दोसों आज की अच वीडियो को आप बेलकुल ही मिष्टा करें और इन्हें शुरूर शे में उयकश्ट के के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपके घर में तांतरिक के लिए जादू टोना कर रहे हैं शादोसों केशे आपके उनको अपने जुनकाल से निकाल सकते हैं केशे आप खुद को मुर्ट कर सकते हैं उनके बारे में 200 महत्पन उपाई भी बताने वाले हैं शादोसों आपक कौन्षी गलती के कारण, यह व्यक्ति आपकी जुनकाल में दस्तक दे रहा है, आखिर आपको अपने जुनकाल में अपको कौन्षाश शुधार करना चाहिए, कौन्षी विशयस बातों का अब आपको ध्यान रखना चाहिए, ताकि यह व्यक्ति दूवारा आप शिबी की खाश होंगे दोस्तों आपको बता दें किम आपको कुछ हैसे मंत्र के बारे में बताएंगे कुछ हैसे उपाय के बारे में बताएंगे जिने करने से दोस्तों आप शिव की जुनकाल की शारी परिशानियां धेरे-धेरे खत्म हो जाएंगी और दोस्तों आपने जुनकाल में खुशियां भरा जीवन व्यतित कर पाएंगे तो आई दोसों बात करते हैं उशे पहले दोसों सरपर्थन जो भी माकाली के शच्चे बक्त विडियो को देख रहे हैं दोसों विडियो को एक प्याराश लाइक ज़रू करें और कमेंड बोक्ष में सच्चे मंद से जय माकाली लिग दें माकाली के शर्वास आपके जुनकाल में शारी परिशनया खत्मोंगी जुनकाल में आपको खुशियां मिलना परण होगा जी दोसों तो आई दोसों बात करते हैं शुरुवात करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत अच्छे ग्यांशे दोस्व भगवान श्रीकिष्ण यह बात गीता में कहीं है कि कल्यूग में व्यक्ति के जुनकाल में एशी घटना होगी कि जब एक दुसरे धन अर्जित करने लगेंगे जो ज्यादा धन श्याद करेंगे यानि दोस्व उनके ही उनकाल में रहने वाले जो लोग होंगी इंशिया करने खुशण possa किवावन और ठवी आ अपना केमारे लोह और अदखर प्रकार आप्षभी के राश्य के शाथ देखा जा रहा है कि पिछले कईश्य में से जो आपके श्रब से करीबी लोग है जो आपको जान से भी ज्यादा मानते थे या फिर आप उन्हें जान से भी ज्यादा मानते थे दोसों इसे ही लोग आपको दुखा दे रहे हैं जै दोस काला जादू कर रहे हैं जो कि आपको बरबात करने की शाजिसें कर रहे हैं और दोसों आपको अब कौनशे मंत्रों का कौनशे उपाय करना चाहिए और शाथी आपको जुनकाल में कौनशे गलतियां नहीं करनी चाहिए शुई बातें चेले दोसों बात करते हैं पूरे विस् आपकी ही एक राशी एक लोता एशी है जिनके पिछले कुछ वर्स बहुती ज़्यादा दुखत बीते हैं और शाय दोसों बहुती मुश्यवितों का शामना भी आपने किये हैं एशी में दोसों आप लोग को बताना चाहेंगी दोसों यश में जो आपकी गरहों की पस्तिती ह वह दर्शा रही है कि आज रात बारा बजे से आपके उपर तांतरिक किरियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोसों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली हैं जिया दोसों पर दोसों इस बार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुश्युपते आने व बुरा नहीं सोचते ना ही किसी को पीजे ढखलने के बारे में सोचते हैं प्रणु दोस्तों इतने शीदे इतने अच्छे होने के बावजूद भी इस राशी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोसों लोग आपके भोले पन का फाइदा उठा कर अपने जादों में आपको फशा रहे हैं यह कहें दोसों तांतरिक क्रिया में आपको फशा रहे हैं यानि कि दोसों आपको बता दे कुछ लोग अपने बातों से ही कुछ इससे जादो करते हैं कि दोस्तों आप उनके जाल में फंसते जाते हैं जिया दोस्तों और श्री के चलते आपकी जुन काल में शंकुटनों का आपको श्रमना करना पड़ता है तो दोस्तों आपके जोर्म में छुपे कोई तीन एशे लोग हैं जो आज रात बारा बजे शे जिया दोस्तों पूरा शुन लिजिए आपके ही जीवन काल में रहने वाले तीन लोग जो की आज रात बारा बजे शे आपको अपने बातों के जादू में फ़शाने वाले हैं यह कहें बातों के शितांत्रिक किर्या होगी जैसे आप उनके जाल में फंशने वाले हैं और दोस्व इस बार कोई बड़ी मुश्बत आपके शराश चाहती है तो दोस्व इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्व आपके राशी के जो भी जातक हैं आपको तीन गलत दोसों आप अपने आने वाले आगे जिवन में बिल्कुल ही ना करें बिल्कुल ही ना दोराएं जया दोसों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें जया दोसों चाहे आप कुछ भी कर लेंगे प्रंतु आपने जिवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं क रास्री के जातक शवी को अपना मानते हैं या लोग दोस्तों IH में विश्वास रख्ते हैं आप लोग सोचते हैं कि शवी का विकास एक शाथ होना चाहिए दोस्तों अगर हमारे जिं गया मुशेमट आये तो शवी को 1 चाह रहकर जहलने परिवारों का भला चाहते हैं, उनकी मुशिवतों में आप सामिल रहते हैं, उनके मुशिवतों को भी आप अपने शर ले लेते हैं, प्रंदों दोस्तों वह लोग केवल केवल आपके भोलेपन का फायदा उठाते हैं, जिहां दोस्तों आपको बता दें कि जब भी आपके उ बात शच्चा लग रहा हो दोस्तों हमें कमेंड करके ज़रूर बताईएगा जेंदोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्विवतों को आपने बांटा है प्रदू दोस्तों जब आप पर श सोचे बिना किसी को समझे उनकी उपर भरोशा और उनकी मदद बिलकुल ही ना करें आज शे ही आप इनको करना बंद कर दें जिया दोस्तों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे अगर दोस्तों आप गलती करते रहेंगे तो दोस्तों आपका दुख आपको ही किसी और इंशान को नहीं मिलेगा आपको अपना दुख श्वेंग ही जहलना पड़ेगा किसी और को बिलकुल भी फरक नहीं फड़ने वाला तो दोस्तों आज शे आप अपने की सोचें और दोस्तों आपके दूसरी गलतियां होती है कि दोस्तों जिस भी वेक्ति से मुलका बार मिले हो या पिर बहुत सालों के बात एक बार मिले हो लेकिन दोस्तों आप उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए आप अपने जीवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिलकुल भी शेयर ना करें कि दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही बले fundamentals टें और फिर आपके ऊपर में शंकुटों का व इस एशात जाल भी शताते हैं कि दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं चैने दोस्तों और तिश्री गलती आपके जिवन में यहां है कि धन के मामले में किसी परहत से जादा भरुशाना करें क्यों दोस्तों बात कड़ी है लेकिन दोस्तों इस बात पर शचाई भी है दोस्तों आपको बता दें कि आज की दौर में पेशों को लेकर किसी का भी नियत बिगड़ सकता है दोस्तों वह दोस्तों गरों की आज की जो इस्तिती है वो आप बता रहे है दोस्तों आज रात बारा बजी शी आपके उपर कुछ लोग तांतरिक किरियाई करने वाले हैं यो कहें तो दोस्तों अपने बातों के जाल में आपको फशाने वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है जो लोग आपके जूनकाल में आपके पहचान में हैं दोस्तों उनसे आप दूर रहें जो भी लोग आपको इसे बातों में पहचाना चाहते हैं तो दोस्तों इसे व्यक्ति की आप पहचान करें और ढूंड ढूंड कर उनसे अपना शम्मन तोड़ दें जैन दोस्तों और दो जो मुश्यूबत है उनमें बिर्दी होती जाएंगी और दोस्तों आपको इसकी भनक तक नहीं लगेंगी क्यों दोस्तों आप इन्हें सचे मित्र मानते हैं आप एशे दुस्मनों से पीछा चुटा लेजिए दोस्तों बात करते हैं कि आपके जुनकाल में आपके घर परवा किशी का काला जादू है तो दोस्तों आपको क्या करना है कि तीन लाल शुकी मिश्य लेकर दोस्तों उन्हें आग में जला दे और जलाने के बाद अगर वह धुआ गंद नहीं करता हूँ तो दोस्तों आपको श्मा जाना है कि आपके घर में किशी का ज्रादू टोना हुआ है जिए दोसों तो दोसों इंशे बचने के लिए आपको कौन सी उपाय को करना चाहिए दोसों आप शिभी को बता दें कि आप एक मुठी चावाग हांत में रखकर एकावन या फिर एक सो आठ बार ओम नमशिवाय का जाप करके पक्षियों के लिए घर से बाहर में डाल दें इस नियम को अकेज दिन या फिर एकावन दिन तक धोराएं इशा करने से घर में श्रकार्तम उर्जा और शांती आती है और दोसों घर परिवार में किशी प्रेत आ हम जादू कर दिया है दोस्तों नकार्टम प्रभाव सकत्म होने लगता है और घर का वातरण बहुत शुड़ा है। आपके घर में भूतर की अकशिक कालाशादू होता है तो दोसओं घर में व्यक्ति वीमार होने लगता है, मन अशांथ होने लगता है. तो दोस Rajya में जो व्यक्ति वीमार है, प्राथा काल एक गिलाश पाने लेकर, पुरू दिशा दिशा की और मुँझ करके खड़े होकर ये मंत्र का अक्केश बार्जाब करके पीजाएं एवंग इश्वार्षी अपने रोग को दूर करने के लिए प्रात्ना करें तो श्विगरी श्वास्त में आपका लाब होगा या परियोग श्वमार्षी शुरू करके रिवार तक लगतार साथ दिन तक करें दोसों मंत है एम धन्यवाद आप शबी का दिन शुब रहें